हेलो बच्चों, welcome to online classes. मैं अमित डांगी, अमित आपको सिखाऊंगा कक्षा तीन की गणित। तो बच्चों आप मेरे साथ सीखने जा रहे हो कक्षा तीन की गणित। तो बच्चों अभी तक आप आपने देखा कि हमने दो चैप्टर कंप्लीट कर लिए। क्या कर लिए? दो चैप्टर कंप्लीट कर लिए और आज हम शुरू करने जा रहे हैं अध्याय तीन। क्या अध्याय तीन शुरू करने जा रहे हैं बच्चों? तो चलते हैं अध्याय पर, ठीक है, जिसका नाम क्या दे रखा बच्चों? संख्या और संख्या प्रणाली। क्या दे रखा बच्चों? संख्या और संख्या प्रणाली दे रखी है। इसको हम इंग्लिश में कह सकते हैं नंबर और नंबर सिस्टम। क्या कह सकते हैं इंग्लिश में? हम संख्या को कह सकते हैं नंबर, और जो संख्या प्रणाली है बच्चों उसको क्या कह सकते हैं? नंबर सिस्टम कह सकते हैं। मतलब किस तरीके से आपको व्यवस्थित करना है, जो प्रणाली है वो आपको देखनी है। तो अभी तक हम अध्याय तीन शुरू करने जा रहे हैं बच्चों। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपनी नोटबुक साथ में लेके बैठनी है, पेन, पेंसिल, रबर, शॉर्पनर, जितने भी सारे जो आपकी पढ़ाई से संबंधित आपकी सामग्री है, आपको क्या करना है, आपको साथ में लेके बैठना है। तो बच्चों जल्दी से शुरू करते हैं आज का सेशन। चलो शुरू करते हैं। हम जानते हैं कि दस इकाई अंक, दस इकाइयां एक दहाई और दस दहाइयां। क्या बात हो रही है? हम जानते हैं कि दस दहाइयां मतलब क्या हो रही है, दस दहाइयां में बराबर एक दहाई, दस दहाइयां बराबर एक दहाई और दस दहाइयां बराबर एक सैकड़ा, ठीक है, और दस सैकड़ा, दस सैकड़े बराबर एक हजार होते हैं। तो बच्चों आपको बात बिल्कुल सिंपल सी दिखाई दे रही है। हम जानते हैं क्या बात हो रही है यहाँ पर कि जो दस इकाइयां हैं, मतलब जो दस, जो दस नंबर दे रखे हैं, मतलब एक दो तीन चार, मतलब जिसमें एक अंक है, इकाइयां मतलब एक अंक, कुछ भी हो सकता है, एक से लेकर नौ तक, एक से लेकर नौ तक जितने भी अंक हैं वो क्या है, दस जो इकाइयां हैं वो एक से लेकर नौ तक दस इकाइयां वो क्या है, एक दहाई बनती है। मेरी बात सुनो, किस प्रकार से कह सकते हैं, आपको संख्या दिखाई दे रही है, हम कह सकते हैं कि जैसे संख्या थी एक दस इकाइयां, एक से लेकर एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ और दस। मेरी बात सुनो, ये दस इकाइयां हो गई बच्चों, तो दस इकाइयों को क्या कर सकता है, एक दहाई कह सकते हैं। मतलब यहां तक ये जो दस अंक थे एक एक अंक के, उसके बाद में क्या कह सकते हैं, एक दहाई। दस इकाइयां बराबर एक दहाई, दस एक अंक को जोड़ने मतलब मिलने पर अंत में एक दहाई बनती है। ठीक है बच्चों, यहां तक समझ में आ गया। आगे चलते हैं, आगे क्या बात हो रही है आप देख सकते हो। आगे बात हो रही है कि दस दहाइयां बराबर एक सैकड़ा, मतलब क्या करना है, दस से लेकर निन्यानवे तक जितनी भी सारी संख्याएं हैं, मतलब दस से लेकर जितनी भी सारी संख्या है, दस दहाइयां बराबर एक सैकड़ा होता है। मतलब एक सैकड़े में कितनी तीन संख्या हो जाती है, मतलब दो जीरो और एक संख्या हो जाती है। तो आप इस प्रकार से कह सकते हो, क्या कह सकते हो, इस प्रकार से हम इसको कह सकते हैं सैकड़ा। तो बच्चों दस से लेकर दस से लेकर निन्यानवे तक जितनी भी सारी संख्या है वो क्या है, दहाई अंकी है, है ना बच्चों, दहाई अंकी कह सकते हैं हम इसे। तो दस से लेकर निन्यानवे तक जितनी भी सारी संख्या है वो क्या है, दहाइयां हैं। और उसके बाद में दस दहाइयां बराबर एक, मतलब एक सैकड़ा, मतलब क्या कह सकते हैं, जो दस दहाई है, दस दहाई को हम क्या कर सकते हैं, इससे दस का दस से गुणा करें हम, मतलब जो दस दहाई दे रखी थी आपको, जितनी भी सारी संख्या दी, दो अंकों की संख्या दे रखी थी, उसको हम दस से गुणा करते हैं तो हमें क्या सौ प्राप्त होता है, और सौ को हम क्या कह सकते हैं, एक सैकड़ा प्राप्त होता है। ठीक है बच्चों, यहां तक समझ में आ गया। आगे चलते हैं, फिर बात वही हो रही है, क्या बात हो रही है, फिर बात वही हो रही है कि सौ सैकड़े को, मतलब क्या बात हो रही है, मतलब एक सैकड़ा दस सैकड़े एक हजार बराबर होते हैं, मतलब सैकड़ा मतलब सौ, क्या सैकड़ा मतलब सौ, ठीक है। फिर क्या करना है, सौ को आप क्या कर सकते हो, दस बराबर रूपों में लिख सकते हो, दस बराबर रूपों में आप लिखते हो, अलग अलग भागों में लिखते हो, तो हम क्या कह सकते हैं, एक हजार हमें प्राप्त होता है। कितना प्राप्त होता है, एक हजार हमें प्राप्त होता है। बच्चों सिंपल सी बात है, इस प्रकार से हम एक हजार अंकों में लिख सकते हैं। तो बच्चों यहां तक की बात समझ में आई। बात क्या कह रही है कि जो दस इकाई अंक है उसको हम दस बार लिखते हैं तो हमें क्या दस एक दहाई प्राप्त होती है। सिंपल एक एक अंकों को हम दस बार लिखते हैं तो हमें क्या अंत में एक दहाई प्राप्त होती है, है ना। फिर क्या कह रहा है कि दस दहाइयां बराबर एक सैकड़ा बनती है, दो दो अंकों की हम दस दहाइयां लिखते हैं तो हमें कितना एक सैकड़ा बनता है। और एक सैकड़े को हम क्या कर सकते हैं, एक, एक सैकड़ा बराबर दस सैकड़े क्या होते हैं, एक हजार होते हैं। और हम एक हजार को अंकों में इस प्रकार से लिख सकते हैं, चार अंकों की और तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या, चार अंकों की और तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या। बच्चों मेरी बात सुनो, सबसे पहले आपसे पूछे कि चार अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी है, तो बच्चों आप देख सकते हो इससे छोटी संख्या वो कौन सी है, एक हजार संख्या दिखाई दे रही, इससे छोटी संख्या है नौ सौ निन्यानवे। कितनी, नौ सौ निन्यानवे है। तो बच्चों ये तो हो गई तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या, ये तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या आप दिखाई दे सकते हैं, तो हम कह सकते हैं। फिर इससे बड़ी संख्या है वो चार अंकों की सबसे छोटी संख्या, जिसमें अंक दिखाई दे रहा है एक दो तीन चार, यहां तक आप तीन अंक दिखाई दे रहे हैं, इसके अगले वाला अंक जस्ट एक हजार आता है। तो हम कह सकते हैं कि जो चार अंकों की सबसे छोटी संख्या है वो क्या है, एक हजार है। और अंत में क्या बात हो रही है बच्चों, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या कह रही है, नौ हजार नौ सौ निन्यानवे। देखो नौ हजार नौ सौ निन्यानवे, देखो एक दो तीन चार, चार अंकों की संख्या आपको नौ हजार नौ सौ निन्यानवे दिखाई दे रही है। इससे हम अगर एक अंक भी आगे बढ़ा दे तो हमारे पास में क्या होगा, दस हजार बन जाएगा। कितना बन जाएगा, दस हजार बन जाएगा। तो इसमें संख्या हो जाएगी पांच। तो आपको यह भी पता होना चाहिए बच्चों कि एक अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी होती है, दो अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी होती है और सबसे बड़ी संख्या कौन सी होती है, तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या कौन सी होती है।
आओ बच्चों हम देखते हैं। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले आपको ज्ञात होना चाहिए एक अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या है, एक मान सकते हैं या जीरो कह सकते हैं। या तो हम एक अंकों की सबसे छोटी क्या कह सकते हैं संख्या, या तो एक हो सकते हैं सबसे छोटी संख्या। बात हो रही है सबसे छोटी संख्या की, तो सबसे छोटी संख्या क्या है, जीरो हो सकती है या एक हो सकता है। ठीक है, उसके बाद में हो रही है एक अंकों की सबसे बड़ी संख्या। एक अंक की सबसे बड़ी संख्या क्या है, नौ। इससे बाद में जो बड़ी संख्या होगी वो दो अंकों की हो जाएगी, और जो दो अंकों की सबसे छोटी संख्या है, दो अंकों की सबसे छोटी संख्या है बच्चों वो कौन सी है, दस। दो अंकों की सबसे छोटी संख्या, इससे छोटी संख्या लेंगे तो वो एक अंक हो जाएगा और वो इकाई अंक हो जाएगी। ठीक है, दो अंकों की सबसे छोटी संख्या हो गई बच्चों दस, और दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या है, निन्यानवे। ठीक है बच्चों, इससे अगर हम बड़ी संख्या देखते हैं तो एक अंक बढ़ाते हैं तो तीन अंकों की हो जाती है। ठीक है बच्चों, फिर चलते हैं, दो अंक तक आपने सीख लिया, अब चलते हैं तीसरे अंक पर। तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या, तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या है, सौ। तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या है, सौ, और तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या है, नौ सौ निन्यानवे। ठीक है बच्चों, तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या सीख ली। अब चलते हैं चार अंकों की संख्या पर। जैसे कि आपने देखा चार अंकों की संख्या हम यहाँ देख सकते हो, बता सकते हैं कि चार अंकों की सबसे छोटी संख्या है वो क्या है, हजार है। क्या है, चार अंकों की सबसे छोटी संख्या हजार है और चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या नौ हजार नौ सौ निन्यानवे है। ठीक है बच्चों, इस प्रकार हम ठीक है इसे इन शब्दों में नौ हजार नौ सौ निन्यानवे लिख सकते हैं इस प्रकार से इन अंकों को। और पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या, पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या हमें प्राप्त करने के लिए चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या में हमें क्या करना पड़ेगा, एक जोड़ना पड़ेगा। एक चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या ये हो गई नौ हजार नौ सौ निन्यानवे। जैसे ही हम इसमें एक जोड़ते हैं तो हमें पांच अंकों की संख्या हमें प्राप्त हो जाती है। तो बच्चों स्मरणीय तथ्य, स्मरणीय तथ्य क्या है, याद रखने वाली बात। याद रखने वाली बात आपको क्या है, तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या में एक जोड़ने पर हमें क्या करना पर, एक जोड़ने पर हमें चार अंकों की सबसे छोटी संख्या प्राप्त होती है, और चार अंकों की सबसे छोटी बड़ी संख्या में एक प्राप्त करने पर हमें पांच अंकों की संख्या प्राप्त होती है। ठीक है बच्चों, आगे चले थोड़ा सा आगे आपको भारतीय सारणी दिखाई दे रही है। ठीक है बच्चों, भारतीय सारणी क्या कह रही है, आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। जैसे कि हम कह सकते हैं कोई भी अंक हम स्टार्ट करते हैं, कोई भी अंक शुरू करते हैं तो उससे पहले हम किस प्रकार से हम गिनना प्रारंभ करते हैं, दाईं तरफ से प्रारंभ करते हैं। किस तरफ से शुरू करते हैं, दाईं तरफ से, राइट तरफ से शुरू करते हैं। तो बच्चों जिसमें एक अंक हो, जिसमें एक अंक हो उसे हम क्या कह सकते हैं, इकाई अंक कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? और हम कोई भी संख्या को जोड़ना घटाना हम कहां से प्रारंभ करते हैं, इकाई अंक से प्रारंभ करते हैं। ठीक है बच्चों, आगे चले।
आगे बात हो रही है दहाई की, जिसमें दो अंक हो, एक से लेकर नौ तक जितनी भी सारी संख्या है वो क्या है, इकाई अंक के अंतर्गत आती है। फिर बात हो रही है दूसरे नंबर की, दस से लेकर निन्यानवे तक जितनी भी सारी संख्याएं हैं बच्चों, दस से लेकर निन्यानवे तक जितनी भी सारी संख्या है उसे हम क्या कह सकते हैं, दहाई कह सकते हैं। ठीक है, फिर चलते हैं अगले वाले अंक पर। अभी दो अंकों तक की आपने सीख ली, अब देखते हैं तीन अंकों की संख्या। तीन अंकों की संख्या को हम क्या कहते हैं, सैकड़ा कहते हैं। क्या कहते हैं, सैकड़ा कहते हैं। तो बच्चों इसमें तीन अंक दिखाई दे रहे हैं, तीन अंकों की संख्या मतलब सैकड़ा। तो सबसे छोटी संख्या 100 से लेकर 999 तक, मतलब 100 से लेकर 999 तक जितनी भी सारी संख्या है उसे हम क्या कह सकते हैं, सैकड़ा कह सकते हैं। उससे थोड़ा आगे चलते हैं, संख्या दिखाई दे रही है, अभी तक तीन अंकों की संख्या आपने सीखा। अब चलते हैं बच्चों आगे, क्या चलते हैं बच्चों, 999 के बाद में आप देख सकते हो हजार वाली संख्या। 999 में अगर आप एक जोड़ते हो तो आपको प्राप्त होते हैं एक हजार। अब एक हजार में अंकों की संख्या कितनी है ये देख सकते हैं, एक दो तीन चार, आपको चार अंक दिखाई दे रहे हैं। चार अंकों की संख्या को हम क्या कह सकते हैं, हजार कह सकते हैं। तो बच्चों तो हम क्या कह सकते हैं, एक हजार से लेकर नौ हजार नौ सौ निन्यानवे तक जितनी भी सारी संख्या है वो क्या है, हजार वाली संख्या कह सकते हैं, जिसमें चार अंक होते हैं बच्चों। अब चलते हैं आगे, आगे क्या संख्या दिखाई दे रही जिसमें है चार जीरो, जिसमें चार जीरो दिखाई दे रही, जि-, जिसमें पांच अंक हो, जिसमें अंक कितने हो, पांच अंक हो। जैसे हम देख सकते हैं एक दो तीन चार पांच, जिसमें पांच अंक हो उसे हम क्या कह सकते हैं, दस हजार कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, दस हजार कह सकते हैं बच्चों। तो आपको क्या करना है, नौ हजार नौ सौ निन्यानवे में जैसे ही आप एक जोड़ते हो तो आपको दस हजार की संख्या प्राप्त हो जाती है, और दस हजार की संख्या जिसमें पांच अंक हो। ठीक है बच्चों, यहां तक हम सीखेंगे। तो बच्चों देखो हम किस प्रकार से संख्याओं को विस्तृत कर सकते हैं, इस प्रकार से हम संख्याओं, संख्याओं के बारे में हमने थोड़ी सी जानकारी प्राप्त की है। मतलब एक अंक हो उसे इकाई, जिसमें दो अंक हो उसे दहाई, जिसमें तीन अंक हो बच्चों उसे सैकड़ा, जिसमें चार अंक हो उसे हजार, और जिसमें पांच अंक हो बच्चों उसे दस हजार कहते हैं। ठीक है बच्चों, आगे चलते हैं, उदाहरण के माध्यम से कुछ संख्या समझते हैं। तो संख्या देखो बच्चों, आपके सामने संख्या दिखाई दे रही है, ये संख्या दिखाई दे रही है। अभी हमने ये संख्या हमें क्या ज्ञात होनी चाहिए कि हम किस प्रकार से हम इसको बोल सकते हैं। सबसे पहले हम बोलने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें ये ज्ञात होना चाहिए। हम जब भी स्टार्ट करते हैं तो हम दाहिनी तरफ से शुरू करते हैं, इकाई अंक से शुरू करते हैं। कोई किसी भी संख्या को आप बोलना स्टार्ट कर रहे हो तो दाहिनी तरफ से शुरू करते हैं। तो बच्चों दिखाई दे रहा है आपको इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार। एक नंबर पे दिखाई दे रहा है नौ, दूसरे नंबर पे दिखाई दे रहा है आठ, और तीसरे नंबर पे दिखाई दे रहा है सात, और चौथे नंबर पे क्या दिखाई दे रहा है, छह। तो बच्चों चौथे नंबर की बात हो रही है, यहां तक बात हो रही है, तो हम कह सकते हैं हजार, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार। मतलब हजार, हजार पे क्या दे रखा है, छह दे रखा है बच्चों, तो क्या कह सकते हैं, छह हजार। क्या कह सकते हैं, छह हजार। फिर बात हो रही है सात की, जो कितने नंबर पर है, तीसरे नंबर पर। तीसरा नंबर कौन सा था, सैकड़े का था। कौन सा था, सैकड़े का था। देखो बच्चों छह हजार सात सौ फिर दो अंकों की संख्या दे रखी थी, दो अंकों की संख्या क्या दे रखी थी? उन्नबे। तो हम इस संख्या को अब आसानी से पढ़ सकते हैं। तो हम क्या कह सकते हैं? छह हजार सात सौ उन्नबे। किस प्रकार से कह सकते हैं? छह हजार सात सौ उन्नबे। तो बच्चों सबसे पहले देखो जो संख्या दे रखी है हमें उसका मान लिखना है। छह किस पर लिखा गया है? हजार पे लिखा गया है, छह हजार। उसके बाद में सात किस पे है? सैकड़े पर, तो सात मतलब सात सौ। ठीक है बच्चों, उसके बाद में आठ क्या दे रखा है? दहाई पे दे रखा है, दो अंक दे रखा है। ठीक है, फिर उसके बाद में नौ पे क्या दे रखा है? इकाई अंक। तो हम इस प्रकार इसको किस प्रकार से पढ़ सकते हैं? छह हजार सात सौ नवासी पढ़ेंगे। उन्नवे कह सकते हैं, नवासी कह सकते हैं। अस्सी प्लस नौ क्या होते हैं? अस्सी प्लस नौ क्या होते हैं? नवासी। अस्सी और नौ, अस्सी में जैसे ही हम नौ जोड़ते हैं तो हमें प्राप्त होते हैं नवासी। कितने प्राप्त होते हैं? नवासी प्राप्त होते हैं। अतः हम बच्चों ये कह सकते हैं कि ये छह हजार सात सौ नवासी है। ठीक है बच्चों, आगे चलें उदाहरण नंबर दो पर। उदाहरण नंबर दो क्या कह रहा है बच्चों? ये संख्या हम इस प्रकार से पढ़ सकते हैं, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार। क्या संख्या कह सकते हैं बच्चों? दस हजार। ठीक है, तो दस हजार पे कौन सी संख्या है? दस हजार पे दे रखा है चौहत्तर, तो हम कह सकते हैं चौहत्तर हजार। फिर बात हो रही तीसरे अंक की, तो तीसरा अंक क्या है? कौन से नंबर पे है? सैकड़ा। सैकड़ा मतलब सौ। ठीक है बच्चों, उसके बाद में पांच क्या दे रखा है? दहाई पर, और जो अंतिम संख्या दे रखी है पांच वो है इकाई पर। तो क्या कह सकते हैं बच्चों? चौहत्तर हजार छह सौ पचपन। कितने कह सकते हैं? कह सकते हैं बच्चों चौहत्तर हजार छह सौ पचपन। तो इस प्रकार से हम इसको शब्दों में इस प्रकार से लिख सकते हैं बच्चों। क्या कर सकते हैं? इस प्रकार से हम शब्दों में लिख सकते हैं। तो बच्चों अभी तक हमने दो उदाहरणों के माध्यम से संख्याओं को बोलना और लिखना सीखा और शब्दों में लिखना सीखा। तो बच्चों आज की क्लास में इतना ही, बाकी करेंगे कल। तब तक के लिए धन्यवाद।